अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो जदी सी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिये और वीडियो को लाइक कर दीजिये आज जो सूट की डिजाइन्स है वो यलो कलर में हैं आप इसको हल्दी फंक्शन में पहन सकते हैं या फिर अगर आपका फेवरेट कलर यलो है तो यह सब किसे जादा बेस्ट चॉइस होंगे आपके लिए क्योंकि इस वीडियो में आपको अलग अलग कॉंट्रास्ट कलर के डुपट्टे के साथ यलो कलर को कैसे mix and match करना है इसका भी अच्छा आइडिया मिले है अगर आपके वाडरोब में अल्रेडी यलो कलर की कोई पुरानी ड्रेस है तो उसको आप एक simple colorful डुपट्टे के अगर हम mix and match करना सीख जाते हैं तो आप यह समझेगे कि आपके वाडरोब में जितनी भी ड्रेस एवलेबल हैं आप उनको easily ज्यादा से ज्यादा यूटिलाइज कर सकते हैं यहां तक कि अगर आपके party wear dresses भी हैं तो उनको भी आप अपने वाडरोब में से mix and match करके easily एक नया dress और एक नया look create कर सकते हैं तो friends यह वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा helpful हो जाएगी यह वीडियो बेसिकली कहा जाए तो mix and match को ही लेके हैं बट आप इनको plain yellow color की dresses भी बनवा सकते हैं आपको यह भी idea मिल जाएगा कि इस समय किस color के patterns yellow के साथ चल रहे हैं mix and match करने में यह भी चीज काफी जादा useful हो जाती है कि कौन से color इस समय yellow के साथ trending है तो यह आपको चलेगा अगर आप simple wear रखना चाहते हैं तो आप simple white color के साथ और थोड़ा सा dark color देना चाहते हैं dark contrast देना चाहते हैं red color pink color purple color इन सब colors के साथ भी yellow को match कर सकते हैं basically yellow color थोड़ा सा dark color होता है तो इ उनी choice के according इसको mix and match करिए और एक नया सा look create कीजिए आपको इन वीडियो में ये भी idea मिल जाएगा कि किस pattern की suit आप yellow में बनवा सकते हैं basically tips आज का यह है कि अगर आपकी height लंबी है तो आप कोई भी dress wear कर सकते हैं बट लंबे के साथ थोड़े से बलकी में अगर है तो long frocks को थ बहुत ज्यादा चौड़ा दिखाते हैं तो आप ऐसे dresses को avoid कीजिए अगर आप plus size में हैं बट अगर आप plus size में नहीं है तो आप long frocks easily बनवा सकते हैं short height girls अगर plus size में है तो वह भी इस चीज को avoid करें thanks for watching bye bye friends